नमस्ते फ्रेंड्स वेलकम टू पूनम की रसोई आज आपके साथ हम नौरात्री स्पेसल भोग सेर करेंगे और इस भोग में हम बनाएंगे सूजी का हल्वा और काले चने का प्रसाद और ये बहुत इजी और बहुत ही इंस्टेंट बनके तयार होता है बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा आप मिंटों में ये भोग बनाके तयार करेंगे जब भी नौरात्री आती है हम लोग कन्या भोज कराते हैं और कन्याओं को खिलाने के लिए हम लोग काले चने का प्रसाद तो बनाते ही हैं साथ में बनाते हैं सूजी का हल्वा तो आज हम इंस्टेंट ये ध्यान से डाल दिया तो फिर ये हल्वा इतना टेस्टी बनेगा कि आप पूछे मत तो हमने आदा कप लिया चीनी आदा ही कप ले ली सूजी मैंने मोटी वाली ही सूजी ली है और इसी के साथ आदा कप ले लिया देशी घी दो टेबल स्पून रूम टेंपरेचर पे ये दिखे हमने गैस को कर लिया ओन और इसी में रखेंगे एक कडाही और हमने आदा कप घी लिया था ना उसी घी को अभी इस कडाही में डाल देना है और घी को गारम कर लेना है बहुत high temperature में गरम न करें, medium गरम घी रहने दें और इसी घी में हमको डालना है काजू और बदाम आप अपने हिसाब से कोई भी dry fruit add कर सकते हैं तो हम इसको हल्वा में बाद में use करेंगे तो मैं इसको अभी shake लेती हूँ अगर आप काजू बदाम पसंद है तो आप डालें या फिर जो भी dry fruit पसंद है आप उस सारे dry fruit डाल सकते हैं कुछ dry fruit नहीं पसंद उनको skip कर सकते हैं और ये देखिए हमने shake के तयार कर लिया ये देखिए बस आपको इतना ही shake ना है इससे ज़्यादा dark नहीं करना हमने जो आदा कप सूजी ली थी ना उसी गी में हमने ये सूजी भी डाल दी और सूजी को हमको अच्छे से golden color की होने तक सेखनी है मैं आपको दिखाऊंगी सूजी आप जब सेखे low to medium flame में ही सेखे अगर हम सूजी को high flame में सेखेंगे तो सूजी जल जाएगी अच्छे से सेखती नहीं है तो सूजी को हमेशा low to medium flame में ही सेखे मैंने 7 मिनट तक सूजी को low to medium flame में सेख लिया है और आपको पास से दिखा रहे हैं कितनी दानेदार दिख रहे हैं तो सूजी चीनी और घी की quantity बरावर होनी चाहिए और पानी की तीन गुना होनी चाहिए तो ये देखे हमने पानी एड़ किया और इसी के साथ में डाल दूँगी खड़ी इलाइची इस बार हम इलाइची का पाउडर नहीं यूज़ करेंगे इलाइची डाल देते हैं पानी डालने के बाद हमने सारी चीज़े मिक्स कर दी इलाइची भी इसी में डाल दी थी लेड लगाके एक मिनट तक मीडियम फ्लेम में सूजी को पकने दिया और देखे मैं आपको अब लेड हटा के दिखा रही हूँ कितने अच्छे से सूजी फूल गई है पुरा पानी खतम हो गया है और ये देखे हमने कर दिया वापिस मिक्स अभी हलुआ बनके तयार नहीं हुआ लेकिन हमारा 80% तक हलुआ कुक हो गया है एक बार आप इस तरह हलुआ बना के जरूर देखे चीनी को हमको करना है मिक्स और इस टाइम पर आप फ्लेम को मीडियम ही रखें और ये देखे चीनी भी हो गई मिक्स अब हमको एड़ करना है ड्राइफ रूट हमने ड्राइफ रूट सेक के रख लिये थे वही हम इस टाइम पर एड़ करेंगे आप खीर हलुआ जब भी बनाएं ड्राइफ रूट हमेशा सेख के ही डालें स्वाध बहुत ज़्यादा इनायन्स हो जाता है ड्राइफ रूट को हमने कर दिया मिक्स फ्लेम अभी हमारी मीडियम ही है तो चलिए अब हम चलते हैं एक नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ फिर से हमने लेट से कवर किया और एक मिनट के लिए वापिस मीडियम फ्लेम में हलुआ को पकने देंगे एक मिनट बाद वापिस मैंने हलुआ को चला दिया और हलुआ हमारा 95% तक कुक हो गया है अब हम इसमें ऋट करेंगे लेकिन अभी पूरी तरह से पका नहीं है आपको इसमें कुछ चीजह और ध्यान रखनी है तो चलिए अब हम इसमें ऋट करेंगे केसर वाला दुद हमने स्टार्टिंग में केसर गला दी थी केसर भी गल गई है केसर का दूर डालते ही दो चीजे होंगी एक तो हलुआ में टेस्ट बहुत अच्छा हैगा और केसर डालने से हलुआ का कलर बहुत अच्छा आता है तो ये देखिए हमने केसर डालके सारी चीजे मिक्स कर दी अब आप हलुआ का कलर देख सकते हैं धीरे धीरे चेंज हो रहा है हलका सा golden color का हो गया है ये देखे बहुत tasty लगेगा खाने में और देखने में बहुत सुन्दर एकदम बजार जैसा हलुआ लगेगा ये देखे घर में आपने कितना tasty हलुआ बना के तयार कर लिया दानेदार हलुआ बना है मैं आपको पास से लगे इतना यमी बना है ये देखे बहुत बहुत tasty हलुआ बनके तयार हो गया तूट डालने के बाद आपको बहुत जादा नहीं चलाना आदा मिनट के अंदर गैस को बंद कर देना है और हलुआ को हलका सा गीला ही रखना है क्योंकि सूजी का हलुआ रखे रखे गाड़ा हो जाता है तो ये हमने हलुआ को सर्व कर लिया आद से आपको मैं दिखा रही हूँ अब हम चलते हैं मसालेदार चने बनाने के लिए जो कन्या भोज में बहुत ज़्यादा जरूरी होते हम कंचक को खिलाते हैं तो सबसे पहले आपको चना गलाने का ध्यान रखना है चने 6 अच्छे से गले होंगे तब ही चने बहुत टेश्टी बनते हैं मैंने आधा कप चने 7 गंटे के लिए गला के छोड़ दिये और चने अच्छे से गल गया है तो चलिए हम आध इंस्टेंट चना बनाके तयार करेंगे उबालने की जंध़ट ही नहीं रखेंगे तो इंस्ट चम्मच हल्दी और एक चम्मच अमचूर पाउडर अब हमको आधा कब पानी इसी मसाले में एड़ करना है और सारे मसाले हमको कल लेने हैं मिक्स और इस तरह आप एक बार चना बना के जरूर देखें घंटों की जंजट बिल्कुल छोड़ दें इंस्टेंट चना बन जाता है और बहुत टेस्टी चने लगते हैं देखें हमने मसाला भी तयार कर लिया इन चनों में हम दो चीज और एड़ करेंगे तो मैंने आदा हिंज का अध्रक का टुड़ा लिया लंबाई में काट लिया और तीन से चार हरी मिर्ची जिनको मैं इस तरह लंबाई में ही जब भी आपकी मर्जी हो आप ये दोनों चीजे बना के खा सकते हैं क्योंकि रेगुलर में भी बहुत टेस्टी लगती हैं अब हम चलते हैं गयस की तरफ फ्लेमान करी और रग दिया इसी में कूकर जब भी आप ये चने बनाएं कूकर में ही बना के तयार करें और हमने दो क्योंकि मीर्ची डालने के बाद मीर्ची के दाने ऊपर उचलते हैं इसलिए हमने जाली से कवर किया अब हमने सारे मसाले जो गहुल के रखे थे न वही एट कर दिये और इन्स्टेंट ही पक जाते हैं बस एक से डेर्ड मिनट लगता है तुरंती मसाला पक जाता है क्योंकि इसमें प्याज लेसुन नहीं होती तो मसाला अच्छे से तेल छोड़ चुका है अब हम इसमें एड़ करेंगे चने और चने को कर देना है मसाले के साथ मिक्स आप 1-1.5 मिनट तक मीडियम फ्लेम में अच्छे से चने को चलाते रहें अब हमको डालना है चोथाई चमच गरम मसाला एक टीस्पून नमक नमक अपने टेस्ट के अकोडिंग ही आप एड़ करें और ये देखे हमने सारी चीज़ें फिर से कर दी है मिक्स और चने को सेखते हुए दो मिनट हो गए है अब हम इसमें एड़ करेंगे पानी पानी आप थोड़ा हिसाब से ही एड़ करें नहीं तो कम जादा पानी हो जाएगा तो दिक्कत आजाती है तो मैंने आदा कप के लिए एक कप पानी एड़ किया है और ये देखे सारी चीज़ें करी मिक्स और हमको अब लगाना है कूकर का ढखकन फ्लेम को कर देना है हाई एक सीटी आने के बाद हम फ्लेम को लो कर देंगी और 10 से 12 मिनट तक लो फ्लेम में चने को पकने देंगे चलिए हमने चने को तो रग दिया पकने के लिए और चने पके तैयार भी हो गए हैं तो हम चेक कर लेते हैं कि चने कितने पके हैं ये देखिए ये देखिए लेकिन चने पक तो बहुत अच्छे से गए हैं चने में थोड़ा सा पानी बचा है तो आप बिल्कुल भी टेंसन न लें इतना पानी बचे गई बचेगा लेकिन मैं आपको पास से दिखा रहे हो चने कीतनी अच्छे से पके हैं अब हम फ्लेम को कर देंगे हाई और चने को अच्छे से चलाते हुए पानी को सुखा लेना है जिससे बहुत सोंधा पनाएगा चने में और बहुत टेस्टी चने बनके तयार होंगे तो हमने फि्लेम को हाई कर दिया और देख्ये देख्या देख्या ही पूरा पानी सूख गया है और चने बनके तयार हो गए इस टाइम पे आप इसमें अद्रक के टुकड़े मिक्स कर सकते हैं लेकिन मैं अलग से एट करूंगी यूदि जिसको तीका लगेगा वाटा के साइट कर देंगे और इसमें आप धनिया पत्ती भी एट कर सकते हैं तो देखिए हमने फ्लेम को कर दिया आफ और अब हम सर्व कर लेते हैं हमारे चना और हलुआ बनके तयार हैं इस नोरात्री आप यही भूग बना के जरूर अपने कन्याओं को खिलाएं वीडियो पसंद आया हो तो सेयर कर दें फिर मिलते हैं आपसे एक नई रेस्पी और बहुत सारी किचन टिप्स के साथ तब तक आप अपने ध्यान रखें टेक क्यार बाबाए